हेलो बच्चों, मेरा नाम Gaurav Malik है, मैं केंद्रीय विद्यालय में टीचर हूं और आज हम करेंगे NCERT class 4 EVS looking around us chapter 8 reaching grandmother's house के questionanswers. बच्चों क्वेश्चन आंसर करने से पहले आप चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। अपलोड होते ही वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। जो बच्चे इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। First question is, Omna travelled by different kinds of transport after she got down from the train. यानी कि ट्रेन से उतरने के बाद ओमना ने अलग-अलग प्रकार के परिवहन से यात्रा की। Can you remember what these were? यानी कि क्या तुम्हें याद है कि ये कौन-कौन से ट्रांसपोर्ट थे? So the answer is Omna travelled by ferry, यानी कि ओमना ने नौका से यात्रा की, बस, बस से की and auto rickshaw after she got down from the train. यानी कि ट्रेन से उतरने के बाद ओमना ने नौका से, बस से और ऑटो रिक्शा से यात्रा की। Next question is on which vehicles have you travelled? यानी कि आपने किन किन वाहनों से यात्रा की है। तो बच्चों आप इसका आंसर खुद लिख सकते हैं। यहां मैंने एक सैंपल आंसर दिया है। I have travelled by auto rickshaw, train, tonga, bus, boat, bullock cart यानी कि बैलगाड़ी, scooter, bicycle, taxi, car, metro, aeroplane etcetera. यानी कि इन वाहनों से मैंने यात्रा की है। आपने जिन वाहनों से यात्रा की है आप अपने आंसर में उन्हें लिख सकते हैं। Next question is which ride did you enjoy the most? यानी कि आपने कौन सी सवारी का सर्वाधिक आनंद लिया है, सबसे अधिक आनंद कौन सी सवारी का आपने लिया है। तो इसका आंसर है I enjoyed the boat ride the most, यानी कि मैंने बोट राइड को सबसे ज्यादा एंजॉय किया। आपने जो भी राइड सबसे ज्यादा एंजॉय की हो आप वो आंसर में लिख सकते हैं। Next question is Omna left Ahmedabad on sixteenth May, how many hours did it take for her to reach Amamma's place? यानी कि ओमना ने 16 मई को अहमदाबाद छोड़ा था, अमम्मा यानी कि नानी के घर पहुंचने में उसे कितना समय लगा। So Omna left Ahmedabad on 16th May at 11:35 AM and reached Amamma's place on 18th May in the evening. यानी कि 18 मई की शाम को वो पहुंची है, 16 मई में 11:35 सुबह के टाइम वो वहां से अहमदाबाद से निकली थी। So it took approximately 54 hours for her to reach Amamma's place, यानी कि उसे अमम्मा के घर पहुंचने में 54 आवर्स लगे हैं। तो बच्चों इसमें जो उसने अपनी मौसी के घर रुकी थी तो उसने वो टाइम भी उसमें ऐड किया गया है, तो टोटल टाइम होता है 54 आवर्स।
Next question is have you ever been on a long journey, यानी कि क्या कभी आप लंबी यात्रा पर गए हैं? वेयर डिड यू गो, और आप कहाँ गए हैं? So yes I have been on a long journey to Ooty, यानी कि मैं एक लंबी यात्रा पे गया हूं और मैं ऊटी गया हूं। तो बच्चों जो ऊटी है वो तमिलनाडु में एक हिल स्टेशन है। तो आप यहाँ पर अपनी कोई किसी भी लंबी यात्रा का वर्णन आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जो भी आपने लंबी यात्रा की हो। Next question is name the different kinds of transport that you used during the journey, यानी कि परिवहन के अलग-अलग साधनों का आपने जिसका इस्तेमाल किया इस यात्रा के दौरान, जो पहले क्वेश्चन में दिया गया है, उनके आपको नाम लिखने हैं। सो आई यूज ट्रेन, यानी कि मैंने ट्रेन का इस्तेमाल किया, auto rickshaw, metro and taxi during the journey, यानी कि इस यात्रा के दौरान मैंने इन वाहनों का इस्तेमाल किया। Next question is how long did your journey take, यानी कि आपके यात्रा में कितना समय लगा। So my journey took approximately 2 days, यानी कि मेरी जो जर्नी थी, मेरी जो यात्रा थी, उसमें लगभग 2 दिन का समय लगा। Next question is Omna's Appa bought tickets for the train and the bus, यानी कि ओमना के अप्पा यानी ओमना के जो पिताजी थे उन्होंने ट्रेन और बस के लिए टिकट्स खरीदे। Can you think of other means of transport for which we need to buy tickets, यानी कि आप इसके अलावा बस और ट्रेन के अलावा कोई और मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यानी कि परिवहन के साधनों के बारे में सोच सकते हैं, बता सकते हैं जिनके लिए टिकट खरीदने की जरूरत हो। So other means of transport for which we need to buy tickets are, कौन कौन से हैं? वो है steamers, aeroplanes, buses, metro etcetera. Next question है sometimes we need to buy tickets to enter a place, यानी कि कभी-कभी किसी जगह जाने के लिए हमें टिकट की आवश्यकता होती है। Can you think of such places, क्या ऐसे किसी स्थान के बारे में आप सोच सकते हैं, लिख सकते हैं? So sometimes we need to buy tickets to enter places like circus, cinema hall, zoo, cricket stadium etcetera, यानी कि सर्कस, सिनेमा हॉल और चिड़ियाघर आदि ऐसी जगह पर जाने के लिए हमें टिकट की आवश्यकता होती है। Next question is look at this picture of a railway ticket. यहां पर आप देख सकते हैं एक रेलवे टिकट की पिक्चर दी गई है। Find the following information on the ticket and circle them with different colours. यहाँ पे नीचे कुछ इंफॉर्मेशन आपसे पूछी गई है, आपको वो फाइंड आउट करनी है और उस पर सर्कल करना है। तो बच्चों यहाँ पूछा गया है ट्रेन नंबर, तो ट्रेन नंबर है 9037। अभी आप सर्कल में देख सकते हैं 9037 ट्रेन नंबर है। उसके बाद पूछा गया है the date of the start of the journey, यानी जिस दिन यात्रा शुरू हुई वो डेट आपको बतानी है। तो आप येलो सर्कल से देख सकते हैं 24/12/2006 ये आपकी डेट है। देन द बर्थ नंबर, यानी कि जो सीट नंबर है वो पूछा गया है। आप ग्रीन सर्कल में देख सकते हैं 3 सीट्स है, 21, 22 एंड 23। Then after the fare, the cost of the ticket, ticket की कॉस्ट पूछी गई है। तो आप देख सकते हैं ब्लू कलर से सर्कल हुआ है 2578।
Next question is write what other information you can find out from the ticket, यानी कि टिकट से आपको और क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिल सकती है वो आपको यहाँ पर लिखना है। So we can find out, हम क्या-क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, बोर्डिंग स्टेशन यानी कि जहां से आप ट्रेन में बैठते हैं, पीएनआर नंबर यानी कि पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, पीएनआर की फुल फॉर्म होती है, डिस्टेंस यानी कि कितनी दूरी आपने तय की, डेस्टिनेशन स्टेशन यानी जिस स्टेशन पे आपको उतरना है उसके बारे में पता चल सकता है, कोच नंबर जो आपका कोच नंबर होता है, name of the train, train का जो नाम है, ट्रेन डिपार्चर टाइम किस समय ट्रेन चलेगी उसका टाइम आप पता कर सकते हैं, gender and age of passengers etcetera यानी कि जो पैसेंजर है उनका जेंडर यानी कि मेल है या फीमेल है और उनकी उम्र क्या है, ये सब चीजें हमें एक टिकट से पता चल सकती है। Next question is some portions of the time table for the route of the train on which Omna travelled are given, यानी कि जिस रेल से ओमना ने ट्रेवल किया था, जिस ट्रेन से, उसके टाइम टेबल का आपको कुछ पोर्शन दिए गए हैं। Look carefully at it and answer the following questions, यानी कि उससे आपको ध्यान से देखना है और जो उसके आगे क्वेश्चंस दिए गए हैं उसके आपको आंसर देने हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये है टाइम टेबल जिसमें ट्रेन का नंबर दिया गया है, ट्रेन का नाम दिया गया है, स्टेशन का नाम दिया गया है, अराइवल टाइम, डिपार्चर टाइम और जो डिस्टेंस है और डे, ये सब आपको दिया गया है इस टाइम टेबल में। इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया है, circle the names of all the stations in the table that are mentioned in Omna's diary, यानी कि ओमना की डायरी में जो भी स्टेशन के नाम लिखे गए हैं, जो भी चैप्टर में स्टेशन के नाम आए हैं, उनको आपको सर्कल करना है। तो ये है टाइम टेबल। इसमें सबसे पहले नाम आता है गांधी धाम का, जहां से ट्रेन शुरू हुई है, देन अहमदाबाद, वलसाड, ये सब जो स्टेशन है तीनों ये है गुजरात में। उसके बाद नाम आता है मडगांव का जो कि गोवा में है। उसके बाद नाम आता है कोझिकोड का और कोट्टयम का जो कि केरला में है। तो एक और स्टेशन है that I forgot to mention, that is Udupi, और इसको उडुपी या फिर उदीपी या फिर ओडिपू भी बोलते हैं जो कि कर्नाटका में है। Next question is from which station did the train start, यानी कि ट्रेन किस स्टेशन से चली। So the train started from Gandhidham station, यानी कि जो ट्रेन चली है वो गांधीधाम स्टेशन से चली है। आप देख सकते हैं मैप में जो पहला स्टेशन दिया गया है वो है Gandhidham. Then next question is how many minutes did the train stop at Ahmedabad station. यहां पर पूछा गया है कि अहमदाबाद स्टेशन पर ट्रेन कितनी मिनट के लिए रुकी। So the train stopped at Ahmedabad station for 20 minutes, यानी अहमदाबाद स्टेशन पर जो ट्रेन है वो 20 मिनट के लिए रुकी। आप ये मैप देख सकते हैं, इसमें दिया गया है 11:30 टू 11:50, यानी कि जो अराइवल टाइम है 11:30 अहमदाबाद स्टेशन पर और डिपार्चर टाइम है 11:50। अगर आप इसका डिफरेंस लोगे तो आएगा 20 मिनट्स, यानी कि अहमदाबाद में 20 मिनट्स के लिए ट्रेन रुकी।
Next question is on which day of the journey did the train reach Madgaon, यानी कि यात्रा के किस दिन जो रेल है वो मडगांव पहुंची। So the train reached Madgaon on the second day of the journey, यानी कि यात्रा के दूसरे दिन जो ट्रेन है वो मडगांव पहुंची। आप यहां पर चार्ट देख सकते हैं, ये है मडगांव और जो ट्रेन पहुंची है वो पहुंची है second day. Next question is Sunil and Ann got off at Kozhikode station. Sunil और एन जो है वो कोझिकोड स्टेशन पर उतरे। Omna got off at Kottayam station, जो ओमना उतरी है वो कोट्टयम स्टेशन पर उतरी है, दोनों स्टेशन केरला में है। How many hours does the train take to reach Kottayam from Kozhikode, यानी कि कोझिकोड से कोट्टयम पहुंचने में कितना समय लगा। The train takes approximately six hours to reach Kottayam from Kozhikode, यानी कि कोझिकोड से कोट्टयम पहुंचने के लिए ट्रेन को छह घंटे लगे। तो आप देख सकते हैं चार्ट में कोझिकोड से जो ट्रेन चली थी 1750 पर और पहुंची 2350 पर, यानी कि जो डिफरेंस आया है वो आया है six hours. Next question is what is the distance that the train travelled over the whole route, यानी कि पूरे यात्रा में, पूरे मार्ग में जो ट्रेन है उसने कितनी दूरी तय की। So the distance that the train travelled over the whole route is 2649 kilometres. ये आप चार्ट देख सकते हैं और इसमें डिस्टेंस दी है पूरी 2649 kilometres. Next question is how many kilometres did Omna travel by train, यानी कि ओमना ने ट्रेन से कितने किलोमीटर ट्रेवल किया। सो ओमना ट्रेवल 2418 किलोमीटर्स। आप ये मैप देख सकते हैं, सॉरी चार्ट देख सकते हैं। चार्ट में जो ओमना का डिबोर्डिंग स्टेशन था वो था कोट्टयम, और कोट्टयम में टोटल डिस्टेंस है 2418 kilometres. Next question is would you like to keep a diary, यानी कि क्या आप एक डायरी रखना पसंद करेंगे। तो मुझे उम्मीद है चैप्टर पढ़ने के बाद आपको भी डायरी लिखना अच्छा लगेगा। टेक अ नोटबुक और अ डायरी, कोई भी एक नोटबुक या फिर डायरी लीजिए। Every day for a week write about what you did, यानी कि हर रोज एक हफ्ते तक लिखिए आपने क्या-क्या किया। Also write your thoughts and feelings, और अपने विचार और भावनाएं भी लिखिए। Share your diary with your friends, और उस डायरी को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तो ये आप अपने से करेंगे ये क्वेश्चन। यदि आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही ये वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इस वीडियो का लाभ मिल सके। साथ ही बच्चों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे।